गुड मोरिंग चिल्डेन्स, तोड़ आइम गोई टीच यू थर्ड लेशन आप इंगिस ग्रामर, इस्टेंडर थर्ड, ओके, सो लेट्स पीगें, थर्ड चेप्टर नेम इस नाउन्स, पिसली काक्षा में आप लो नाउन के बारे में पढ़ चोके हैं, तो चलिए इसके ब बारे में पढ़ते हैं, नाउन इस नेम आप अपसम प्लेस, अनिमल आरा थी, कराए किसी ब्यक्ति, अस्थान, जानवार या वस्तु के नाम को संग्या करते हैं, ओके, रेट दे गीविए इन सेंटेंस के फुली, नीचे दिये गए सेंटेंस को ध्यान पुरुवक पढ़ि The dog following the boy, dog is the name of an animal, boy is the name of a person, टी, dog किसी एक जानवार का नाम है, और boy प्रिक्ति का नाम है, लड़के का नाम है, okay Nouns are naming words Study the following sentence Nouns क्या है? Naming word है मतलब यह किसी चीज़ का नाम है चलिए इसके बारे में नीचे के sentence को पढ़ते है The teacher teaches ठीक है? इसमें नाउन क्या है? Teacher is the name of a person किसी ब्यक्ति का नाम teacher ठीक है? किसी ब्यक्ति को कहा जा रहा है The crow cows कावा काव काव करता है Crow क्या है? एक बढ़ का नाम है इसी तरह से है This is a market Market एक प्लेस का नाम हो गया ऐसे ही है देखते है The that is an aeroplane Why? हवाई जहाज है The word aeroplane is the name of a thing किसी ब्यक्ति का नाम aeroplane है ठीक है? इसी तरह से कहा जा सकता है Noun is the name of a person Place in मना Think कोई भी वस्तु हो कोई भी जगा हो जो चीज आपको नजार आरे सब नाम है Okay students In this sentence Teacher, crow, market and aeroplane are naming words So they are called noun All naming words are called noun जितने भी वस्तु है जिनका भी नाम है कोई न कोई भी सब क्या है Noun है ठीक है? Exercise time A Multiple choice question MCQ देखते हैं Take the right option First A noun is the name of a person Think Both A and B तो क्या है A and B होगा क्योंकि noun किसी व्यक्ती वस्तु अरस्थान के नाम को भी करते हैं Nouns are doing, naming, describing word कैसा वर सही naming word है ठीक है? Okay, next place B Peek out the nouns from the following sentence इम लेके sentence से nouns को क्या करना है? स्काटना है ठीक है? ता ये देखते हैं First This is a beautiful flower इस में noun क्या है? Flower ये किसी वस्तु का नाम है किसी चीज का नाम है Beautiful तो इसके गुण को बतारा इसलिए नहीं होगा ठीक है? Second is The doors Where shut दरवाजे बंद थे तो shut क्या है? बंद करना होता है तो ये तो verb हो गया इसलिए क्या होगा? यहाँ पे Doors ठीक है? Shut नहीं होगा आमने बताने में यहाँ पैंसिल रख दिया ठीक है? Third is This pencil is short Short तो पैंसिल का गुण है Short हो या फिट टॉल हो Pencil क्या है? Nouns हो गया ठीक The plane landed safely हवाई जहाँ शुरक्षित उतर गया कौन शुरक्षित उतर गया? हवाई जहाँ यानि प्लें My father and mother love me मेरे मामी पापा मुझे प्यार करते है Father and Mother इसी तर से बच्चों आप लोग ऐसे ही इसको As a HW में दे रहा हूं आप लोग complete कर लिजेगा ठीक है? Next देखते हैं Underline the nouns in the following story इस story को ध्यान पर पढ़िए और जो nouns है उसकी निचाब कोंड़ा लाइन करना है ठीक है बच्चू? They say once they lived a poor woodcutter In a thick forest इक बार की बात ही घरी जंगल में गरीब लकड़ारा रहता था तो woodcutter हो गया Nouns ठीक? क्योंकि किसी परसन को ये Indicate कर रहा है ठीक है? In a thick forest Forest में हो गया ठीक? Learn money by selling wood लकड़ियां बेच करके वाद धन कमाता था उड़ क्या हो गया? Nouns हो गया One day he felt thirsty एक दिन उसे प्यास लगी He went to a nearby river तो रीवर क्या हो गया? Noun हो गया While he was quenching Quenching में सो था प्यास भुजाना His thirst जब वह अपना प्यास भुजा रहा था His ex अब यहाँ ex क्या हो गया? कुलाडी फिर into the water उसकी कुलाडी पानी में गीर गई He was sad वह दुखी हो गया Being too poor It was impossible for him to buy a new ex ठीक है? गरीब होने की कारण उसके लिए नई कुलाडी खर दना विलकुल असंभाव था He began to weep वह रोने लगा God Mercury Mercury came there तभी वहीं एक इस्वर एक देवता आते हैं ठीक है? Mercury ठीक है? नाम का एक देवता आते हैं He asked the woodcutter We would cutter से पूशते हैं Why he was with crime वह क्यों रो रहा था? The woodcutter The woodcutter narrated To him The whole story या इस्टोरी भी क्या है? नाउन से थीग है? लकड हारी ने पूरी कहानी बताई क्या कहानी बताई? उसे प्यास लगी थी और पानी पीनी गया और पुलाडी उसकी नदी में गीर गई गड मरकरी डिसअपियर तभी गड जो है? डिसअपियर हो जाते हैं? गायब हो जाते हैं? देन ही देन गड मरकरी अपियरड अगीन भी तगोल्डेन एक्स तभी जो गड जो है? वो उड़कटर को देते हैं, the poor उड़कटर did not accept it, वेचारा करीब लकड़ारा उसे accept नहीं करता है, he was interested only in his own eggs, वह केवल अपनी ही कुलाडी चाहता था, उसकी रूची केवल अपनी ही कुलाडी में थी, He did not even accept the silver eggs, नहीं हाता कि उसने चाहती की कुलाडी को भी नहीं स्युकार किया, God Mercury was pleased with his honesty, God Mercury उसकी मांदारी से बहुत प्रसन्य वी, बहुत खुश्य वी, He gave him back, not only his eggs, but the golden and river access also, वह केवल उसी की कुलाडी नहीं देते हैं, बलकि उसे सुने और चाहती की कुलाडी भी दे देते हैं, तो बच्चों यह थी, कहानी इस लेशन की, और इस कहानी सक्या सिक्षा मिलती है, कि हमें इमानदार रहना चाहिए, okay students, so this topic is finished here, and I will teach you next topic, next day, okay, thank you, take care.